नमस्कार, Home decor ideas देसी अंदाज में आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। आज मैं आपको Fridge organization दिखाऊंगी। ये है मेरा Fridge जिसमें तीन कंपार्टमेंट हैं और इसकी कैपेसिटी है टू ट्वेंटी लीटर। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रीज़र सेक्शन से। ये है मेरा फ्रीज़र। यहाँ आप देख सकते हो आइसक्रीम सेक्शन है, जहाँ पर मैंने ये नगेट्स रखे हुए हैं और पीछे आप देख सकते हो आइसक्रीम रखा हुआ है। इधर आप देख सकते हो आइस ट्रे है। नीचे मैंने छोटा ट्रे है जिसमें फ्रोज़न मटर रखे हुए हैं। यहाँ पर कुछ आइस बॉक्स में आइस रखे हुए। यहाँ दो बास्केट मैंने रखी हुई है, छोटे बॉक्स। ये फर्स्ट वाले बास्केट में मैंने जो भी मेरे पास एक्स्ट्रा ड्राई फ्रूट्स हैं वो मैंने इधर रखे हुए हैं। वॉलनट, कैश्यूज़ और ये किशमिश और ये अंजीर, इस टाइप से जो भी एक्स्ट्रा था वो मैंने इसमें रखा हुआ है। ये हो गया मेरा फ्रीज़र सेक्शन। ये है मेरा फ्रीज़र सेक्शन का डोर, जहाँ पर मैंने सारे इंडियन स्पाइसेस रखे हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हो इधर सांभर मसाला, गराडू मसाला, पाव भाजी मसाला, चाट मसाला, शाही बिरयानी मसाला, ये शाही पनीर मसाला, पानीपुरी मसाला, इस टाइप से मैंने सारे मसाले यहाँ पर रखे हुए हैं। अब चलते हैं मेन सेक्शन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फास्ट चिल ट्रे है जिसमें मैंने एग्स रखे हुए हैं और मिल्क पाउडर रखी हुई है। ये फर्स्ट सेक्शन है जहाँ पर मैंने ये बॉक्स रखे हुए हैं। चलते पहले बॉक्स की तरफ, जहाँ मैंने सारे cheese, butter, cheese slices, cheese cubes इस टाइप से सारा रखा हुआ है। सेकंड वाला बॉक्स जो है वो मेरा मेरा ड्राई फ्रूट वाला बॉक्स है, जिसमें मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स रखे हुए हैं जो मुझे डेली नीड में काम आते हैं। ये जर्दालू, किशमिश, काजू और ये मगज़, इधर नीचे बादाम, इस टाइप से मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें रखे हुए हैं।
यहाँ आप दो छोटी ट्रे देख रहे हो, इसमें से फर्स्ट वाली ट्रे में मैंने यहाँ पीछे की तरफ कांच की बॉटल में कर्ड रखा हुआ है, दही मेरा ये रख। और अभी समर सीज़न चल रहा है तो कुछ कोल्ड ड्रिंक्स, अमूल दूध, ये नेस्कैफ़े, उसके बाद मिल्क शेक, ये भी मिल्क शेक, ये कुछ कोल्ड ड्रिंक है, लस्सी, इस टाइप से मैंने इस छोटे वाले बास्केट में रखा हुआ है। ये दूसरा बास्केट है जिसमें मैंने पीछे विनेगर रखा हुआ है, ये भी विनेगर की बॉटल है। और ये soya sauce, chilli sauce, dessert topping, Hershey chocolate syrup. और ये वाली बॉटल में मैंने इमली का पेस्ट रखा हुआ है जो कि मुझे सांभर बनाते टाइम काम आता है और मैं यहाँ से आसानी से ले सकती हूँ। अब चलते हैं सेकंड सेक्शन की तरफ। यहाँ आप देख सकते हो एक बड़ा सा फ्रूट बास्केट है जिसमें मैंने एप्पल, पियर, मस्क मेलन इस टाइप से फ्रूट्स रखे हुए हैं। यहाँ आप देख सकते हो दो कंटेनर हैं ग्लास के जो कि ओवन में डायरेक्ट रख सकते हैं विदाउट लीड। लीड उसका प्लास्टिक का है इसलिए लीड लगाकर नहीं रख सकते। मेरा जो भी लेफ्ट ओवर रहता है वो मैं इसमें दोनों में रख देती हूँ। पीछे की तरफ एक ग्लास का कंटेनर है जिसमें मैंने पनीर रखा हुआ है। ये आप देख सकते हो छोटी छोटी दो बॉटल है जिसमें मैंने गार्लिक पेस्ट और जिंजर पेस्ट ये दो रखे हुए हैं। एक छोटा बॉक्स है जिसमें लेफ्ट ओवर ऑनियन और कुछ गार्लिक रखा हुआ है। यहाँ पीछे आप देख सकते हो अचार है, मैंगो पिकल, और ये वाला भी मिक्स पिकल है जो मैंने घर पे बनाया था। अब चलते थर्ड सेक्शन की तरफ जिसमें मैंने यहाँ आप देख सकते हो एक बड़ा सा वाटरमेलन है जो कि फ्रूट बास्केट में नहीं आ रहा था इसलिए मैंने उसको नीचे रख दिया है। और यहाँ आप देख सकते हो एक स्टील की हंडी है छोटी सी जिसमें मैंने क्रीम इकट्ठा करती हूँ। यहाँ पीछे आप देख सकते हो ये एक बॉक्स है जिसमें मैंने सारे फ्लेवर्स और कलर्स रखे हुए हैं। बेकिंग में काम आते हैं सारे फ्लेवर्स मुझे। वैनिला फ्लेवर, ये वाला चॉकलेट फ्लेवर, इलायची फ्लेवर, बटर स्कॉच और ये कलर है।
इस वाले बॉक्स में मैंने चॉकलेट्स रखी हुई है। ये वाला जो बॉक्स है मैंने उसमें कोरिएंडर, लेमन और चिली ये सारा सेल्फ सीलिंग बैग में रखा हुआ है, आप देख सकते हो। लेमन, चिली और ये कोरिएंडर, जो कि खाना बनाते टाइम काम में आता है, तो जल्दी यहाँ से ले सकते हैं। एक छोटा बास्केट इसके ऊपर रखा हुआ है जिसमें मैंने सूप्स और सॉसेस, मेयोनीज पाउचेस सारे रखे हुए इधर। मैगी मसाला, टोमेटो सॉस वगैरह इस टाइप से सारे छोटे छोटे जो पाउचेस रहते हैं वो रखे हुए इधर। इस टाइप से मेरा जो मेन सेक्शन था Fridge का, ये मैंने आपको दिखाया। ये है मेन डोर, जिसमें फर्स्ट सेक्शन में मैंने एग्स रखे हुए हैं। सारे एग्स उधर नहीं आ रहे थे तो कुछ इधर रख दिए। यहाँ है माउथ फ्रेशनर, पान गुलकंद। यहाँ पे बेकिंग कॉर्नर है। बेकिंग रिलेटेड आइटम्स मैंने इधर रखे हैं, जैसे baking baking powder, cocoa powder, drinking chocolate और पिज़्ज़ा रिलेटेड ये कॉर्नर है, पिज़्ज़ा सैंडविच। जैसे आप देख सकते हो इधर pizza topping, sandwich spread, veg mayonnaise इस टाइप से इधर रखा हुआ है। यहाँ पर ओरिगेनो, मिक्स फ्रूट जाम ये रखा हुआ है। ये छोटे से सेक्शन में मैंने कस्टर्ड पाउडर, ग्लूकॉन डी, ये जीरावन और ये भी जीरावन ही है, और ये जलजीरा, इस टाइप से पैकेट इधर रखे हुए हैं। और ये सबसे नीचे वाला जो सेक्शन है इसमें मैंने वाटर बॉटल रखी हुई है। एक ही बॉटल रखी हो रखी हुई है मैंने, क्योंकि हम मटके का ही पानी पीते हैं। ये फैंटा अभी समर सीज़न चल रहा है तो इसलिए। और ये अमूल दूध, ये जूस, मिक्स फ्रूट जूस। दूध मैं कांच की बॉटल में रखती हूँ। इस टाइप से इधर मैंने दूध रखा हुआ है। ये आप देख सकते हो इधर वेजिटेबल्स का अलग सेक्शन है मेरा, इसमें आप देख सकते हो इस टाइप के बैग जो आते हैं उसमें मैंने वेजिटेबल्स रखे हुए हैं। ये बैंगन, ककड़ी, खीरा बोलते हैं जिसको, भिंडी, ये टमाटर, इसमें शिमला मिर्च और ये कैरी है, ये रखा हुआ है। इसमें लौकी और जिंजर रखा हुआ है और इसमें मैंने गार्लिक रखा हुआ है। गार्लिक मैं इसमें ही रखती हूँ फ्रिज में, क्योंकि वो जल्दी से फिर साफ़ हो होने हो जाता है। इस टाइप से मेरा ये वेजिटेबल सेक्शन है। और भी कुछ वेजिटेबल्स आते हैं तो इसी में मैं इसी टाइप के बैग में रखती हूँ। चलिए एक ओवरव्यू लेते हैं मेरे फ्रिज का। यहाँ आइसक्रीम सेक्शन, यहाँ पे मैंने पीस रखे हुए हैं। ये ड्राई फ्रूट का बॉक्स है, यहाँ फ्रोज़न पीस और पोटैटो बाइट्स ये रखा हुआ है। फ्रीज़र के डोर में मैंने सारे इंडियन स्पाइसेस रखे हुए हैं। यहाँ नीचे की तरफ फास्ट चिल वाली ट्रे में मैंने अंडे और मिल्क पाउडर रखा हुआ है। यहाँ पे आप दो बॉक्स देख रहे हैं, ड्राई फ्रूट्स का है और एक चीज़ रिलेटेड आइटम्स का है। यहाँ कोल्ड ड्रिंक्स और कर्ड, यहाँ पे चाइनीज़ कॉर्नर है। यहाँ आप नीचे देख सकते हो फ्रूट बास्केट है। यहाँ पे मेरा जो भी लेफ्ट ओवर रहता है वो मैं इस ग्लास कंटेनर में रखती हूँ। ये डायरेक्टली आप ओवन में रख सकते हैं। जिंजर पेस्ट, गार्लिक पेस्ट और पीछे की तरफ पिकल्स हैं। पीछे मैंने पनीर का भी रखा हुआ है। यहाँ नीचे एक बड़ा सा वाटरमेलन है। यहाँ पे मैंने क्रीम इकट्ठा करती हूँ। ये जो दो बॉक्सेस देख रहे हो आप, उसमें मैंने एक तो फ्लेवर्स और कलर्स है और एक में चॉकलेट है। इसमें कोरिएंडर कोरिएंडर लेमन चिली ये रखा हुआ है। और इस वाले बास्केट में मैंने सारे सूप सॉसेस, मेयोनीज़ के सारे छोटे छोटे पाउचेस जो होते हैं वो रखे हुए हैं। अब ये डोर की तरफ पहले वाले सेक्शन में मैंने एग्स, माउथ फ्रेशनर रखे हुए हैं। ये बेकिंग कॉर्नर, ये पिज़्ज़ा कॉर्नर। इधर आप देख सकते हो ग्लूकॉन डी और कस्टर्ड पाउडर, जलजीरा ये इधर रखा हुआ है। ओरिगेनो, मिक्स फ्रूट जाम ये इधर रखा हुआ है। Milk, mix fruit juice, Fanta, Amul दूध और वाटर बॉटल ये मैंने डोर में रखी हुई है। इस तरह से मेरा ये Fridge organization जो है मैंने किया हुआ है। आपको मेरा अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। Thank you so much.